Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएँ।
कांग्रेस अध्यक्ष Rahul gandi को लगता है कि 2019 में सपा, बसपा और कांग्रेस मिल जाएँ, तो प्रधानमंत्री Narendra modi वाराणसी से भी चुनाव नहीं जीत पाएँगे। राहुल के दावों में कितना दम है ये तो 2019 के चुनाव में ही पता चलेगा, लेकिन अगर 2014 के लोकसभा और 2017 के विधानसभा चुनाव का डेटा देखें तो कहा जा सकता है कि सपा, बसपा और कांग्रेस ही नहीं बल्कि सारा विपक्ष एकजुट होकर भी Narendra modi को वाराणसी संसदीय सीट पर मात नहीं दे सकेगा। बता दें कि 2019 के लोकसभा चुनाव में मोदी के खिलाफ सपा बसपा गठबंधन की राह पर है। इस गठबंधन का हिस्सा कांग्रेस होगी या नहीं, ये तय नहीं है। इसके बावजूद कांग्रेस अध्यक्ष Rahul gandi ने कर्नाटक में रविवार को कहा कि यदि तीनों पार्टियाँ साथ आती हैं तो मोदी शायद वाराणसी सीट भी हार जाएँ। राहुल ने कहा, मैं उन्हें चुनौती देता हूँ कि वे तीनों दलों के खिलाफ खड़े होकर दिखाएँ। मोदी ने वाराणसी को कर्मभूमि बनाया। 2014 के लोकसभा चुनाव में Narendra modi ने यूपी की वाराणसी संसदीय सीट को अपनी कर्मभूमि बनाया। वाराणसी के लोगों ने मोदी को दिल से स्वीकार किया। 2014 के चुनाव में दस लाख तीस हजार छह सौ पचासी वोटरों ने मतदान किया। 2009 की तुलना में 2014 के चुनाव में पंद्रह फीसदी ज्यादा वोटिंग हुई। विपक्ष के वोट से ज्यादा मोदी के मिले वोट। Narendra modi को बीजेपी उम्मीदवार के तौर पर पाँच लाख इक्यासी हजार बाईस वोट मिले, जो कि कुल वोट का छप्पन फीसदी हिस्सा रहा, जबकि आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल को दो लाख नौ हजार दो सौ अड़तीस वोट मिले। कांग्रेस उम्मीदवार अजय राय को पचहत्तर हजार छह सौ चौदह, बसपा के विजय प्रकाश जायसवाल को साठ हजार पाँच सौ उनासी, सपा के कैलाश चौरसिया को पैंतालीस हजार दो सौ इक्यानवे और टीएमसी की इंदिरा तिवारी को दो हजार छह सौ चौहत्तर वोट मिले। यानी मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ने वाले सभी विपक्षी दलों के वोट को मिला दें तो कुल तीन लाख तिरानवे हजार तीन सौ छियानवे वोट होते हैं। इसके बावजूद मोदी के कुल वोट इनसे एक लाख सत्तासी हजार छह सौ छब्बीस अधिक हैं। वाराणसी संसदीय सीट में पांच विधानसभा सीटें। गौरतलब है कि वाराणसी लोकसभा क्षेत्र के तहत पांच विधानसभा सीटें आती हैं। इनमें रोहनिया, उत्तर वाराणसी, दक्षिण वाराणसी, कैंट वाराणसी और शिवपुरी विधानसभा सीटें आती हैं। 2017 के विधानसभा चुनाव में चार सीटें बीजेपी ने जीती और एक सीट सहयोगी पार्टी अपना दल के पास है। ये तब हुआ जब विधानसभा चुनाव सपा और कांग्रेस ने मिलकर लड़ा। 2017 के विधानसभा सीटों के आंकड़े। रोहनिया विधानसभा सीट पर बीजेपी उम्मीदवार सुरेंद्र नारायण सिंह को एक लाख उन्नीस हजार आठ सौ पचासी वोट मिले थे।
जबकि सपा को बासठ हजार तीन सौ बत्तीस और बसपा को तीस हजार पाँच सौ इकतीस वोट मिले, यानी दोनों पार्टियों के वोट मिलाकर भी बीजेपी से कम है। उत्तर वाराणसी सीट पर बीजेपी को एक लाख सोलह हजार सत्रह वोट मिले, वहीं कांग्रेस को सत्तर हजार पाँच सौ पंद्रह और बसपा को बत्तीस हजार आठ सौ चौहत्तर वोट मिले। यहाँ भी दोनों पार्टियों के वोट मिलाने के बाद भी बीजेपी से कम है। दक्षिण वाराणसी सीट पर बीजेपी को बानवे हजार पाँच सौ साठ वोट मिले थे, वहीं कांग्रेस को पचहत्तर हजार तीन सौ चौंतीस और बसपा को पाँच हजार नौ सौ बाईस वोट मिले। इसी तरह से मुस्लिम बहुल वाराणसी की कैंट सीट का नतीजा रहा। इस सीट पर बीजेपी को एक लाख बत्तीस हजार छह सौ नौ वोट मिले, जबकि कांग्रेस को इकहत्तर हजार दो सौ तिरासी और बसपा को चौदह हजार एक सौ अठारह वोट मिले। शिवपुरी सीट को बीजेपी ने अपनी सहयोगी पार्टी अपना दल को दिया था। इस सीट से अपना दल को एक लाख तीन हजार चार सौ तेईस वोट मिले थे, वहीं सपा को चौवन हजार दो सौ इकतालीस और बसपा को पैंतीस हजार छह सौ सत्तावन वोट। इस सीट पर भी दोनों विपक्षी पार्टियों के वोट मिलाने के बाद भी बीजेपी से कम है। वाराणसी की पांचों विधानसभा के चुनावी नतीजे के लिहाज से बीजेपी उम्मीदवार को पचास फीसदी से ज्यादा वोट मिले हैं, जबकि सभी विपक्षी पार्टियों के वोट मिलने के बाद भी बीजेपी के आंकड़े को छू नहीं पा रहे हैं। ऐसे में अगर 2014 के लोकसभा चुनाव या फिर 2017 के विधानसभा चुनाव जैसी वोटिंग हुई तो Narendra modi को यहां हराना राहुल और बाकी विपक्षी नेताओं का ख्वाब ही रहेगा।